दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिंचाई परियोजना के लिए diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग-अलग ब्रांचों के लिए वैकेंसी है, डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप Telegram चैनल और WhatsApp Group को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका school of planning and architecture की तरफ से जारी किया गया है। ये संस्था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइजेज है। तो फिलहाल इरिगेशन प्रोजेक्ट के लिए आप लोगों के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जहां पर diploma और बी बी टेक वाले अप्लाई कर पाएंगे। और अच्छी बात यहां पर यह है कि सिलेक्शन प्रोसेस यहां पर आपका ऑनलाइन और ऑफलाइन इंटरव्यू के आधार पर होने वाला है। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है रिसर्च एसोसिएट के लिए। यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने एम ई एम टेक किया है civil इंजीनियरिंग में या फिर स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। आगे आपको बताया है अगर आपने बी बी टेक किया है civil इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। आगे आपको बताया है अगर आपने diploma किया है civil इंजीनियरिंग में, आपके पास मिनिमम फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्लानिंग का, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है रिसर्च एसोसिएट के लिए। यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने एम आर किया है या फिर आपने एम ई एम टेक किया है प्लानिंग इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। इसके साथ आपको बेसिक जानकारी होनी चाहिए ऑटोकेड की। डिजायरेबल में आपको बताया है अगर आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, अगर आप यहाँ पर फ्रेशर हैं तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है रिसर्च एसोसिएट वन के लिए। अगर आपने एम प्लान किया है या आपने बी आर किया है, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पर भी आपको बताया है अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ऑटो कैड के साथ में रेविट या और भी आपके जो थ्री डी सॉफ्टवेयर हैं अगर आपने वो किए हुए हैं तो इस चीज़ का भी आप लोगों को यहाँ पर एडवांटेज मिल जाएगा। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है रिसर्च असिस्टेंट के लिए। अगर आपने बी आर्क किया है और इसके साथ ही आपको ऑटोकेड की ठीक ठाक जानकारी है, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अब बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो अगर आपने मास्टर डिग्री की है तो सैलरी यहाँ पर आपको बयालीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगी और अगर आपने बैचलर डिग्री की है तो सैलरी यहाँ पर आपको छत्तीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगी। बात कर लेते हैं आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रखा गया है।
इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आपको अप्लाई ऑनलाइन के नाम से एक लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होगा, आपको नीचे स्क्रॉल करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना पूरा नाम डालना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपसे पूछा है कि आप यहाँ पर किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, आपसे आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात की गई है, तो आपकी जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसे आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। फिर आगे आपसे पूछा है कि आप प्रेजेंट टाइम में किस कंपनी में काम कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर कंपनी नेम लिख देना है। आप अभी किस पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हैं, जो भी आपकी पोस्ट है आपको यहाँ पर पोस्ट लिख देनी है। नेक्स्ट यहाँ पर आपसे पूछा है कि आपके पास टोटल कितना वर्क एक्सपीरियंस है, आपको यहाँ पर लिख देना है। यहाँ से आपको अपना सीवी अटैच करना है, यहाँ से आपको अपने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं और आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। और बात करें आपकी इम्पोर्टेंट डेटों के बारे में, तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं। लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 15 सितंबर रहेगी। इंटरव्यू यहाँ पर आपके ऑनलाइन और ऑफलाइन होने वाले हैं, तो ऑनलाइन इंटरव्यू यहाँ पर आपके कराए जाएंगे 15 और 16 सितंबर को। ऑफलाइन इंटरव्यू यहाँ पर आपका होने वाला है 18 और 19 सितंबर को। तो अगर आपने diploma या फिर बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।